नमस्कार दोस्तों मैं पुरिमा शंकर आप सभी का स्वागत करती हूँ राशी उपचार में दोस्तों 2021 के साल का पहला चंद गरहन लगने वाला है और किन राशी वालों पे ये डालेगा प्रभाव किन राशी को होगा इससे लाब या हानी आज हम इस वीडियो में जानेंगे तो दोस्तों मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को दबा दीजे दोस्तों 26 मई 2021 को साल का पहला चंद गरहन लगने जा रहा है जिस दिन गरहन लगेगा उस दिन वैशाक पुर्निमा भी है संपून भारत में यह गरहन नहीं दिखाई देगा संपून भारत में इस गरहन का सूतक काल भी मानने नहीं होगा पर जोतिश मानेताओं के अनुसार चंद गरहन का सभी राशियों पर प्रभाव पड़ता है 26 मई को लगने वाला चंद ग्रहन कुछ राशियों के लिए बेहत शुब रहने वाला है इन राशियों का होगा भागे उदे तो आईए जानते हैं कि साल का पहला चंद ग्रहन किन राशियों के लिए शुब रहने वाला है मिथुन राशी के जातकों के लिए ये ग्रहन बेहत शुब रहने वाला है धन लाब होने के योग बन रहे हैं कारियों में सफलता हासिल करेंगे और आप वाद विवाद से दूर रहने का कोशिश केजिए इससे आपको हानी पहुत सकती है अब जानते हैं सिंग राशी सिंग राशी वाले जातकों के लिए धन लाब तो होगा लेकिन साफधानी भी बरतनी होगी वैपार में लाब होगा परिवार के सदस्यों का ध्यान रखे और कारियों में सफलता हासिल करेंगे आप कन्या राशी कन्य राशी के लिए ये ग्रहन किसी वर्दान से कम नहीं है दोस्तो इन लोगों की आर्थिक पक्च मजबूत होगी नौकरी और वैपार में तरक्की के योग भी बन रहे हैं और कारियों में सफलता मिलेगी अब जानते हैं मकर राशी मकर राशी के जातकों के लिए ये ग्रहन शुब रहने वाला है आर्थिक सिती में सुधार आएगा नौकरी और वैपार में सफलता हासिल करेंगे स्वास्त समद्दित परिशानिया दूर होंगी ये समय आपके लिए किसी वर्दान से कम नहीं और अब चलते हैं आखरी राशी जो की है मीन राशी मीन राशी के लिए भी ये चंद गहन शुब रहने वाला है भागी का साथ मिलेगा धम लाव होने की योग भी बन रहे है इस समय परिवार के सदस्यों के स्वास्त का विशेश ध्यान रखना होगा तो दोस्तों ये थी क किन राशी वाले लोगों को चंद गहन देने वाला है अपार फाइदे दोस्तों आप मुझे कमेंट में बताइए कि आप किस टॉपिक के बारे में वीडियो चाहते हैं मैं कोशिश करूँगी उस टॉपिक के बारे में वीडियो बनाने के लिए और आप मेरे फेस्बुक औ इंस्टाग्राम आइडी पर फॉलो कर सकते हैं मुझे राशी उपचार पर अधिक जानकाली के लिए सब्सक्राइब कीजिए राशी उपचार धन्यवार